IPL 2022 के बारहवें मैच में Sunrisers Hyderabad का मुकाबला Lucknow Super Giants से होगा। ये मुकाबला Navi Mumbai के DY Patil Stadium में खेला जाएगा। सनराइजर्स अब तक सिर्फ एक मैच खेली है, जिसमें Rajasthan Royals ने उन्हें इकसठ रन के बड़े अंतर से हराया था। वहीं दूसरी तरफ लखनऊ ने अपने पिछले मैच में Chennai Super Kings को हराया है। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि इन दोनों टीम्स के बीच ये मैच कितना कमाल होता है। पहले मैच में सनराइजर्स के कैप्टन Kane Williamson ने टॉस जीतकर बॉलिंग करने का फैसला किया था। राजस्थान के लिए संजू सैमसन, देवदत्त पडिक्कल और जॉस बटलर ने उनकी खूब कुटाई की और बोर्ड पर 210 रन का स्कोर जड़ दिया। चेस करते हुए भी सनराइजर्स की टीम कुछ नहीं कर सकी और सिर्फ एक सौ उनचास रन ही बना सकी। टीम के लिए Bhuvaneshwar Kumar को छोड़कर हर बॉलर ने आठ से ज्यादा की इकोनॉमी से रन लुटाए, जिसे देखकर हैदराबाद ने फैंस जरूर निराश हुए, क्योंकि एक ऐसा भी दौर था जब सनराइजर्स अपनी किफायती गेंदबाजी के लिए पहचानी जाती थी। वहीं दूसरी तरफ लखनऊ टीम की IPL में मिली-जुली शुरुआत रही है। गुजरात के खिलाफ पहला मैच करीबी रहा, जिसे आखिर में गुजरात टाइटंस ने चेस करते हुए जीत लिया, जबकि सीएसके के खिलाफ KL Rahul की टीम बेहतर लय में नजर आई। गेंदबाजी में रवि बिश्नोई को छोड़कर हर बॉलर को सीएसके के बल्लेबाज ने खूब धोया और 211 का टारगेट सेट कर दिया। हालाँकि टीम की बैटिंग क्लिक की और उन्होंने मुकाबला जीत लिया। कप्तान राहुल ने डीकॉक के साथ टीम को अच्छी शुरुआत दी, जिसके बाद Evin Lewis ने पचासा जड़कर टीम को जीत दिलाई। Manish Pandey को छोड़कर एलएसजी का हर बैटमैन अब तक अपनी लय दिखा चुका है, जो कि टीम के लिए अच्छी खबर है। Ayush Badoni की फॉर्म भी लखनऊ फैंस को काफी प्रभावित कर रही है। बदोनी ने गुजरात और चेन्नई दोनों के खिलाफ मजबूत पारियां खेली हैं। सीएसके के खिलाफ इस युवा बल्लेबाज ने दो छक्के लगाकर एक अहम भूमिका निभाई थी। टीम के पास लुइस, बदोनी और Deepak Hooda के रूप में तगड़े फिनिशर्स दिख रहे हैं। एसआरएच के ज्यादातर प्लेयर्स टीम के लिए पहले मैच से ही अवेलेबल है। शॉन एबॉट और ग्लेन फिलिप्स अब तक टीम से जुड़े नहीं हैं, मगर इनसे टीम के कंपोजिशन में ज्यादा फर्क नहीं दिख रहा। हालाँकि अब ये देखना दिलचस्प होगा कि हैदराबाद अपनी टीम में क्या बदलाव करती है। लखनऊ के बल्लेबाज मार्कस स्टोइनिस अब भी ऑस्ट्रेलिया टीम के साथ पाकिस्तान दौरे पर है, जबकि जेसन होल्डर और काइल मेयर्स वापस आ चुके हैं। ऐसे में दुष्मंता Chameera की जगह पर होल्डर को प्लेइंग 11 में देखा जा सकता है। हालाँकि इसके अलावा कोई और बदलाव नहीं दिखता। लखनऊ की टीम सेटल दिख रही है। अब बात करते हैं इन टीमों से जुड़े किसी एक खिलाड़ी की यादगार पारी की। ये IPL की खूबसूरती है कि फैंस जिस प्लेयर को एक सीजन तक चीयर कर रहे होते हैं, वही प्लेयर कई बार दूसरी टीम में जाकर अपनी पुरानी टीम के छक्के छुड़ा देता है। मेगा ऑक्शन के बाद ऐसे एक प्लेयर Sunrisers Hyderabad की प्लानिंग खराब करने का दमखम रखते हैं। उस खिलाड़ी का नाम है वेस्टइंडीज के ऑलराउंडर जेसन होल्डर। होल्डर 2014, 2020 और 2021 में हैदराबाद की टीम का हिस्सा रहे हैं और पिछले सीजन उन्होंने सनराइजर्स को कुछ मैच भी जिताए। होल्डर ने हैदराबाद के लिए पिछले सीजन बॉलिंग की शुरुआत भी की थी और लोअर ऑर्डर में कई अहम पारियां भी खेली।
होल्डर लंबे छक्के लगाने की भी काबिलियत रखते हैं, लेकिन इस बार हैदराबाद के सारे राज लेकर होल्डर लखनऊ के खेमे में पहुंच गए हैं। उन्होंने करीबी से Kane Williamson की कप्तानी को देखा है और उनके साथ कई बार उन रणनीतियों पर काम भी किया है। ऐसे में होल्डर लखनऊ के कप्तान KL Rahul की इस मामले में मदद कर सकते हैं। एसआरएच के लिए पिछले सीजन होल्डर ने आठ मैच में सोलह विकेट निकाले थे। होल्डर ने बैटिंग में भी अपना योगदान देते हुए एक मैच में सैंतालीस रन बनाए थे। होल्डर ने कुल छह छक्के भी मारे। आपको ये भी बता दें कि IPL 2022 के मेगा ऑक्शन से पहले एसआरएच ने सिर्फ तीन प्लेयर्स को ही रिटेन किया था। होल्डर को नहीं रिटेन करना क्या सनराइजर्स को हर्ट करेगा? इस खबर को आपके लिए लिखा पुनीत त्रिपाठी ने। मैं हूं सूर्यांशी और खेल की सारी दुनिया से अगर आपको जुड़ना है तो आप सब्सक्राइब कीजिए Lallantop SPORTS को।